हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपका अपने YouTube channel Study With Sujeet में। तो दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन को लेकर आ चुके हैं, क्योंकि जिनका भी सेंटअप एग्जाम 2023 होने वाले हैं उनके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण यह सेशन है, क्योंकि ये सेशन कवर कर लेते हैं तो आपसे जो है सब्जेक्टिव क्वेश्चन से एक भी प्रश्न उत्तर नहीं छूटने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं हम लोग बारी बारी से प्रश्न को।
और आज का फर्स्ट प्रश्न है कि मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है, ये बार बार पूछा जाता है कि मानव इलेक्ट्रोड विभव क्या है। तो दो सौ अंठानवे केल्विन ताप पर एक मोल वैद्युत अपघट्य में उपस्थित इलेक्ट्रोड तथा अपघट्य के मध्य इलेक्ट्रॉनों या आयनों के प्रवाह के लिए आवश्यक विभव मानक इलेक्ट्रोड विभव कहलाता है और इसे ई डिग्री से सूचित करते हैं। बिल्कुल ही आसानी से लिखा गया है ताकि आप इसे दो से तीन बार भी पढ़ लेते हैं तो आपको याद हो जाएगा फुल एंड फाइनल परीक्षा के लिए। तो दो सौ अंठानवे केल्विन ताप पर एक मोल वैद्युत अपघट्य में उपस्थित इलेक्ट्रोड तथा अपघट्य के मध्य इलेक्ट्रॉनों या आयनों के प्रवाह के लिए आवश्यक विभव मानक इलेक्ट्रोड विभव कहलाता है और इसे ई डिग्री से सूचित करते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है कि फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम को लिखें। तो किसी विद्युत अपघट्य में प्रवाहित विद्युत आवेश और इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ के मात्रा के बीच फैराडे ने एक संबंध स्थापित किया, जिसे ही फैराडे का विद्युत अपघटन नियम कहते हैं। एक बार और इसे अच्छे से देख लेते हैं कि किसी विद्युत अपघट्य में प्रवाहित विद्युत आवेश और इलेक्ट्रोड पर मुक्त पदार्थ के मात्रा के बीच फैराडे ने एक संबंध स्थापित किया, जिसे ही फैराडे का विद्युत अपघटन नियम कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि आदर्श विलयन को परिभाषित करें। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि आदर्श विलयन क्या है। तो वैसा विलयन जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियमों का पालन करता है आदर्श विलयन कहलाता है। जैसे नॉर्मल हेक्सेन तथा नॉर्मल पेंटेन का मिश्रण। बिल्कुल ही आसानी से याद करेंगे कि वैसा विलयन जो सभी ताप एवं दाब पर राउल्ट के नियमों का पालन करता है तो उसे ही आदर्श विलयन कहते हैं। इसका उदाहरण जरूर याद रखिएगा, नॉर्मल हेक्सेन तथा नॉर्मल पेंटेन का मिश्रण ये ऑब्जेक्टिव में पूछ लिया जाता है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ प्रश्न है कि एन एच थ्री हाइड्रोजन बंध बनाती है परंतु पी एच थ्री नहीं बनाती है, क्यों? तो बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे कि एन एच थ्री का एन परमाणु पी एच थ्री के पी परमाणु से अधिक ऋणात्मक यानी कि निगेटिव हो, होता है तथा आकार में बहुत ही छोटा होता है, जिसके एन परमाणु हाइड्रोजन बंध बनाने में सक्षम होती है परंतु पी परमाणु नहीं होता है, अतः एन एच थ्री हाइड्रोजन बंध बनाती है परंतु पी एच थ्री नहीं बनाती है। इतना लिख देंगे तो फुल मार्क्स मिल जाएगा। अच्छे से एक बार देख लेते हैं कि एन एच थ्री का एन परमाणु पी एच थ्री के पी परमाणु से अधिक ऋणात्मक तथा आकार में छोटा होता है, जिसके एन परमाणु हाइड्रोजन पी पर हाइड्रोजन बंध बनाने में सक्षम होती है परंतु पी परमाणु नहीं होता है। अतः हम कह सकते हैं कि एन एच थ्री हाइड्रोजन बंध बनाती है परंतु पी एच थ्री नहीं बनाती है। काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। तो आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, और ये भी अच्छा सवाल है कि फिनॉल अल्कोहल से अधिक अम्लीय होता है कैसे? फिनॉल अल्कोहल से अम्लीय होता है क्योंकि फिनॉल द्वारा प्रोटॉन त्यागने के पश्चात शेष फिनॉक्साइड आयन अनुनाद द्वारा स्थायित्व प्राप्त कर लेता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि फिनॉल अल्कोहल से अधिक अम्लीय होता है। फिनॉल अल्कोहल से अधिक अम्लीय होता है क्योंकि फिनॉल द्वारा प्रोटॉन त्यागने के पश्चात शेष फिनॉक्साइड आयन अनुनाद द्वारा स्थायित्व स्थायित्व प्राप्त करता है, इसलिए अधिक अम्लीय होता है। बहुत ही अच्छा आसानी से आप याद कर सकते हैं। और नेक्स्ट प्रश्न है कि डायलिसिस क्या है? तो यह कोलाइडी घोल को शुद्ध करने की एक विधि है। ऑब्जेक्टिव के लिए इम्पोर्टेंट है कि कोलाइडी घोल को शुद्ध करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो डायलिसिस का। कोलाइडी घोल में अशुद्धि के रूप में क्रिस्टलाइड के कण होते हैं जिसे हटाने के लिए डायलिसिस का प्रयोग करते हैं। एक बार और इसे देख लेते हैं कि यह कोलाइडी घोल को शुद्ध करने की एक विधि है। कोलाइडी घोल में अशुद्धि के रूप में क्रिस्टलाइड के कण होते हैं जिसे हटाने के लिए डायलिसिस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विशिष्ट चालकता को परिभाषित करें। ये भी धाकर सवाल है कि विशिष्ट चालकता क्या है। तो किसी चालक के विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। इसे लेमडा या कप्पा से सूचित करते हैं और इसका जो मात्रक होता है ओम इनवर्स मीटर इनवर्स होता है। मात्रक जरूर याद रखें क्योंकि मात्रक से ही आपको पाँच से छः सवाल पूछ लिया जाता है बोर्ड एग्जाम में और सेंटअप एग्जाम में भी। तो मात्रक जरूर याद रखें, विशिष्ट चालकता का मात्रक होता है ओम इनवर्स मीटर इनवर्स। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ प्रश्न है कि प्रभावकारी परमाणु संख्या क्या है। ये भी महत्वपूर्ण सवाल है कि प्रभावकारी परमाणु संख्या क्या है। तो जटिल यौगिकों के केंद्रीय धातु में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या तथा बंधन में प्राप्त इलेक्ट्रॉन की संख्या के योगफल को प्रभावकारी परमाणु संख्या कहते हैं। यानी कि जटिल यौगिक के केंद्रीय परमाणु, केंद्रीय धातु में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या तथा बंधन बनाने में प्राप्त इलेक्ट्रॉन की संख्या के योगफल को प्रभावकारी परमाणु संख्या कहते हैं। बिल्कुल ही आसानी से इसे आप लिख सकते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि टिंडल प्रभाव क्या है? ये तो आसान है और ये हमारे बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाता है और सेंटअप एग्जाम में भी पूछा जाता है कि टिंडल प्रभाव क्या है। तो जब कोलाइडी विलयन में प्रकाश की किरणों को भेजा जाता है तो कोलाइडी कणों के द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है। इस घटना को ही प्रकाश का टिंडल प्रभाव कहते हैं। बिल्कुल ही आसानी से आप याद कर सकते हैं कि जब कोलाइडी विलयन में प्रकाश की किरणों को भेजा जाता है तो कोलाइडी कणों के द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन होने लगता है, तो इस घटना को ही प्रकाश का टिंडल प्रभाव कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया क्या है? तो वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया के वेग अभिकारक के सांद्रण के प्रथम घात के समानुपाती होता है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाता है। और इसका जो मात्रक होता है सेकेंड इनवर्स होता है, याद रखेगा, मात्रक जरूर याद रखेगा कि वैसी अभिक्रिया जिसमें अभिक्रिया का वेग अभिकारक के सांद्रण के प्रथम घात के समानुपाती होता है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया कहलाता है। और इसका जो मात्रक होता है समय इनवर्स होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि अणुसंख्यक गुणधर्म क्या है? ये भी महत्वपूर्ण सवाल है कि अणुसंख्यक गुणधर्म क्या है। तो विलयन की वे सभी गुण जो विलेय के अणुओं की संख्या पर निर्भर करता है, न कि उसके प्रकृति पर, अणुसंख्यक गुणधर्म कहलाता है। बिल्कुल ही आसानी से लिखा गया है ताकि आपको याद हो जाए कि विलयन की वे सभी गुण जो विलेय के अणुओं के अणुओं की संख्या पर निर्भर करता है, न कि उसके प्रकृति पर, अणुसंख्यक गुणधर्म कहलाता है। और नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है कि विद्युत अपघटनी सेल से आप क्या समझते हैं? विद्युत अपघटनी सेल क्या है? तो वैसा सेल जिसकी सहायता से विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, विद्युत अपघटनी सेल कहलाता है। और यह दो इलेक्ट्रोड का बना होता है, याद रखेगा। पूछा जाता है कि विद्युत अपघटनी सेल आधारित रहता है यानी कि बदलता है, तो विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदलता है विद्युत अपघटनी सेल, याद रखेगा। तो वैसा सेल जिसकी सहायता से विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है यानी कि बदला जाता है, तो वैसे ही विद्युत अपघटनी सेल कहते हैं। और यह दो इलेक्ट्रोड का बना होता है विद्युत अपघटनी सेल, याद रखेगा। ये तो जानते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है कि अक्रिय गैसों की संयोजकता शून्य ही क्यों होती है।
तो अक्रिय गैसों की संयोजकता शून्य इसलिए होती है क्योंकि इसका अष्टक पूर्ण होता है, यानी कि वर्ग 18 के तत्व हैं 2 8 8, यानी कि इसका अष्टक पूर्ण होता है। तो यह न तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है और न ही त्याग करता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि अक्रिय गैसों की संयोजकता शून्य होती है। यानी कि अक्रिय गैसों की संयोजकता शून्य इसलिए होती है क्योंकि इसका अष्टक पूर्ण होता है और यह न तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है और न ही त्याग करता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि अक्रिय गैसों की संयोजकता शून्य होती है। और नेक्स्ट प्रश्न है कि हैलोजन प्रबल ऑक्सीकारक होते हैं क्यों? काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है कि हैलोजन प्रबल ऑक्सीकारक होते हैं क्यों? तो हैलोजन की इलेक्ट्रॉन बंधुता सभी समूहों से अधिक होती है। उच्च इलेक्ट्रॉन बंधुता के कारण इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति उच्च होती है तथा स्वयं अपचयित हो, उपचयित होकर दूसरे पदार्थ को शीघ्रता से ऑक्सीकृत करते हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि हैलोजन प्रबल ऑक्सीकारक होते हैं। बिल्कुल ही आसानी से समझ सकते हैं कि हैलोजन की इलेक्ट्रॉन बंधुता सभी समूहों से अधिक होती है और उच्च इलेक्ट्रॉन बंधुता के कारण इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रवृत्ति उच्च होती है तथा स्वयं उपचयित होकर दूसरे पदार्थ को शीघ्रता से ऑक्सीकृत कर देते हैं, इसलिए हैलोजन प्रबल ऑक्सीकारक होते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल से नए जुड़े हों तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा। और लास्ट में कहना चाहते हैं कि हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। तो thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।